Congress प्रवक्ता Akhilesh Pratap सिंह ने Tweet करके केंद्र सरकार पर निशाना साधा है। अखिलेश सिंह ने केंद्र सरकार ने किसान सम्मान निधि की राशि वापस लेने के लिए भेजे जा रहे नोटिस का विरोध किया और Tweet के जरिए इस नोटिस को वापस लेने की मांग की है। उन्होंने कहा कि केंद्र की भाजपा सरकार किसानों का अपमान कर रही है, इसलिए जल्द ही किसानों का अपमान बंद किया जाए।
केंद्र की सर, वर्तमान सरकार ने जो किसान सम्मान निधि योजना लागू की थी 2019 में, अब उस योजना के तहत किसानों से कुछ क्राइटेरिया के तहत दी गई धनराशि को वापस लेने की नोटिसें दी जा रही हैं। ये जो किसान सम्मान निधि थी, आज ये नोटिस देने के बाद ये किसान अपमान विधि बन गई है। Congress पार्टी का ये मांग है कि इस किसानों के सम्मान निधि के जो पैसे वापस मांगे जा रहे हैं, उसके लिए जो नोटिसें दी जा रही हैं, वो केंद्र सरकार तत्काल रोके, क्योंकि आज किसानों की आय कहीं दोगुनी नहीं हुई है, उनके खर्चे बढ़े हैं, महँगाई बढ़ी है, बेरोजगारी बेरोजगारी बढ़ी है। ऐसी स्थिति में इस तरह की वसूली किसान विरोधी कृत्य दिखाता है। आप अपने मित्रों का तो लाखों करोड़ रुपए माफ कर दे रहे हैं, उनसे कोई वसूली नहीं हो रही है।